क्या आप अपनी नौकरी से परेशान हैं खेती या व्यबसाई में असपल हो चुके हैं या फिर आप ढूंड रहे हैं कमाई का कोई नया जरिया शहद से तो आप परिचिती होंगे शहद से भी मीठा और फाइदमन होता है इसका व्यापार डौक्टर नितिन कुमार सिंग मदुमक्खी पालन करके हर महीने कर रहे हैं लागों रुपे का व्यापार क्या आप जानते हैं कि पूरी दुनिया में 80,000 करोड रुपे का शहद हर साल बिखता है ये आंकडाग 2028 तक लगभग 30,000,000 करोड तक पहुँच जाएगा इसमें भारत से सिर्फ 800 करोड रुपे का शहद एक्सपोर्ट होता है मदुमक्खी पालन में भारत का स्थान विश्व में 5 वाक और एशिया में पहला है इस व्यापार में हैं तरक्की की और सीमित संभावनाई इसलिए तो सिर्फ सहारनपुर जिले में 10-15,000 लोग मदुमक्खी पालन कर रही है अब आप सोच रहे होंगे कि मैं क्या करूँ मदुमक्खी पालन आप 3,000 रुपे के छोटे से निवेश से शुरू कर सकते हैं 20 किलो शेहद भी अगर आप बेचते हैं तो आप तक्रीबन 7,000 रुपे तक असानी से कमा सकते हैं शेहद के साथ बिना किसी अतिरिक्त खर्च के मोम और पराग जैसे पदार भी करते हैं माला माल बढ़ती हुई जन संख्या और पारंपरिक फसल में कम आमदनी से निजाद दिला सकता है मदुमक्खी पालन इसलिए केंद्र सरकार ने भी एक साल में 500 करोड रुपे खर्च करने का किया है एलान लेकिन उचित मार्ग दर्शन और सठीक जानकारी से ही शेतर में कामियाबी हासिल हो सकती है भई बिनाग गुरु दक्षना और समय खर्च किये तो महबली कंड भी नहीं बने थे धनुर्दर एक लेक पढ़कर या कुछ यूट्यूब्स वीडियो देखकर मत बुनिय कामियाबी के सपने अधूरी या गलत जानकारी के साथ किसी भी व्यवसाय में नहीं है भविश्य देश के सबसे सफल मदुमक्खी पालक डॉक्टर नितिन से लीजिए प्रैक्टिकल ग्यान उनके साथ मिलकर हमारी रिसर्च टीम ने तैयार किया है मदुमक्खी पालन पर ये कोर्स ये कोर्स सिर्फ मदुमक्खी पालन में सफलता की ग्यारंटी नहीं है बलकि ये आपको बनाएगा एक्सपर्ट इस कोर्स में आप बहुत कुछ सीखने वाले हैं इस कोर्स में हमारे मेंटर आपको बताएंगे कि मदुमक्खी पालन करने का सही तरीका क्या है किस तरह से शहद बनाया जाता है? कैसे शहद के साथ साथ और भी प्रोडक्स बना कर बेचे जा सकते हैं? उन प्रोडक्स की मार्किटिंग और ब्रांडिंग कैसे की जाए से लेकर कितना मुनाफ़ा आपको होगा ये सारी जानकारी आपको इस स्पोर्स में मिलेगी? फ्रीडम एप पर आपको अपना प्रोडक्ट बेचने का मौका भी मिलेगा आप हमारी माकिट प्लेस पर अपना बनाया हुआ शहद जो है वो बेच सकते हैं